सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी वर्कर्स का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट में। तो जैसा कि 18.3 का एक नया अपडेट आ चुका है, तो आप लोगों के लिए इस 18.3 में तीन ऐसे महत्वपूर्ण अपडेट आए हैं, जिसमें कि आप लोगों के लिए जो पहला अपडेट है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं कि 18.3 में कौन-कौन से अपडेट आए हैं और ये किस प्रकार के अपडेट हैं। तो वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। जैसे कि सबसे पहले हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करेंगे। अपडेट करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन जैसे ही करेंगे तो आपको यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप लिख के सर्च कर लेना है। सर्च जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे अपडेट का एक ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। जैसे ही अपडेट करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों के लिए पहला जो अपडेट यहाँ पे दिखा रहा है, new ABHA ID creation flow, यानी कि ये आभा आईडी क्या है आपको इस वीडियो में आगे जानकारी मिलेगी। और दूसरा जो अपडेट है माइनर बग फिक्सेस, और तीसरा है ऐप ऑप्टिमाइजेशन। तो तीनों अपडेट के बारे में हम लोग विस्तार से जानेंगे और इस वीडियो को आप लोगों को पूरा ज़रूर देख लेना है, क्योंकि ये जो अपडेट है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लेते हैं, ठीक है। आप सभी आंगनबाड़ी सेविकाएँ पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट जरूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो अपडेट का ऑप्शन है इस पर हम लोग क्लिक कर देते हैं। जैसे ही अपडेट वाले पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो अपडेट होने लगेगा। थोड़ा देर आप लोगों को वेट कर लेना है। तो ये बहुत ही कम एमबी का अपडेट है, five point seventy two M B का ये अपडेट है, आपका जल्द ही अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद आपका यहाँ पे इंस्टॉल होगा। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे आपको ओपन करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे जैसे ही ओपन होगा तो आप लोगों को इस प्रकार से ओपन कर लेना है। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं कि जो पहला अपडेट है वो क्या है। तो पोषण ट्रैकर ऐप को जैसे ही आप लोग अपडेट करेंगे तो चलिए अब हम लोग चलते हैं पहले अपडेट की ओर। जो पहला अपडेट आया है वो आप लोगों का क्रिएट न्यू आभा अकाउंट के बारे में है। जैसे कि यहाँ पे बेनिफिशरी वाले पे क्लिक करेंगे और आप लोग किनका किनका आभा अकाउंट बना सकते हैं, तो यहाँ पे आप लोग गर्भवती महिला और धात्री महिला के यहाँ पे आभा अकाउंट बना सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे गर्भवती महिला के नाम के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जिनका भी आधार वेरीफाइड हुआ रहेगा उसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है क्रिएट आभा अकाउंट। तो आप लोग जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस प्रकार से एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट रिट्राइव आभा अकाउंट और यहाँ पे आभा ऑलरेडी क्रिएटेड, और यहाँ पे आप लोगों को मोबाइल नंबर भी वेरिफिकेशन करने के लिए मांग रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे हम आभा ऑलरेडी क्रिएटेड पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोग दो तरीकों से यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। ये है डेमोग्राफी ऑथेंटिकेशन और मोबाइल ओटीपी। तो यहाँ पे आप लोग फिंगरप्रिंट के द्वारा या फिर यहाँ पे आप लोग मोबाइल ओटीपी के द्वारा आभा अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। ये जो आभा अकाउंट है वो आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट, जो कि भारत सरकार के तरफ से ये योजना चलाई जाती है, जिसमें कि हेल्थ इंश्योरेंस के लिए आपको 5 लाख का बीमा दिया जाता है, जिसमें कि घर के किसी भी सदस्य का कोई भी इलाज आप लोग इसमें निःशुल्क करा सकते हैं।
तो यहाँ पे मोबाइल ओटीपी के द्वारा भी इसका abha account create कर सकते हैं और यहाँ पे डेमोग्राफी ऑथेंटिकेशन से भी यहाँ पे आपका उस, यहाँ पे आप लोग उसका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे जो लाभार्थी है उसके आधार में मोबाइल नंबर जुड़ा होगा तो यहाँ पे मोबाइल ओटीपी के द्वारा यहाँ पे आप लोग उसका अकाउंट क्रिएट कर, क्रिएट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे डेमोग्राफी यानी फिंगरप्रिंट लगा के वहाँ पे इसका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। इसके बारे में आपको आगे जानकारी मिलेगी। उसके बाद जो दूसरा अपडेट है वो माइनर बग फिक्सेस और यहाँ पे ऐप ऑटोमाइजेशन के बारे में दिया गया है। तो इसके बारे में आप लोग पहले से ही जानते हैं, जो अपडेट आता है उसके साथ में माइनर बग फिक्सेस और ऐप ऑटोमाइजेशन जो है वो आप लोगों को देखने को मिलता होगा। तो इस प्रकार से आप लोगों के लिए अपडेट आया है। तो आप लोगों को abha id क्रिएशन के बारे में आगे आपको फुल डिटेल्स मिलेगी, किस प्रकार से आपको कौन से लाभार्थी का आप लोग abha account create कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।